मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में Rajasthan GK के 30 बहुत ही important question लेके हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan GK के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan GK के important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan में किस वर्ष में नमक श्रम कल्याण योजना आरंभ हुई थी? बहुत important question, आप लोग ध्यान दीजिएगा कि Rajasthan के अंदर किस वर्ष में नमक श्रम कल्याण योजना आरंभ हुई थी। तो ये 2009 में आरंभ की गई थी। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, Rajasthan में किस वर्ष मुख्यमंत्री बीपीएल जीवन रक्षा कोष योजना को प्रारंभ किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग याद कर लेना कि Rajasthan में किस वर्ष मुख्यमंत्री बीपीएल जीवन रक्षा कोष योजना को प्रारंभ किया गया था। तो ये 2009 में किया गया था। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में किस आयु वर्ग के पुरुष व स्त्री सबसे अधिक संख्या में बेरोजगार है? आपको बताना है कि Rajasthan के अंदर किस आयु वर्ग के जो पुरुष और स्त्री दोनों बेरोजगार बताए गए हैं। तो आपको वो आंकड़ा बताना है कि किस उम्र से किस उम्र तक पुरुष और स्त्री दोनों बेरोजगार सबसे ज़्यादा है। तो 15 से 29 वर्ष की उम्र तक जो बच्चे हैं, जो भी पुरुष और स्त्री हैं, वो सबसे ज़्यादा बेरोजगार है। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं, Rajasthan में किस वर्ष में पन्नाधाय जीवन अमृत योजना आरंभ हुई थी? Rajasthan के किस वर्ष में पन्नाधाय जीवन अमृत योजना आरंभ हुई थी? ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है, 2002 के अंदर पन्नाधाय जीवन अमृत योजना आरंभ की गई थी। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, वीर तेजाजी का जन्म नागौर जिले के किस ग्राम में हुआ था? वीर तेजाजी का जो जन्म है वो नागौर जिले के किस ग्राम में हुआ था? तो खरनाल में हुआ था। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। आप लोग भी उत्तर जरूर बताइएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताना कि 30 में से आपके कितने सही हुए। इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी किसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कॉमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, निम्न में से नागवंशीय जाट परिवार में किनका जन्म हुआ था? नागवंशीय जाट परिवार के अंदर जन्म हुआ था तेजाजी का। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, तेजाजी के पुजारी को क्या कहा जाता है? तेजाजी के पुजारी को कहा जाता है घोड़ेला। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, वीर तेजाजी का विवाह किसके साथ हुआ था? वीर तेजाजी का जो विवाह वो पेमल के साथ हुआ था। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। इजी क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में प्रश्न बन चुका है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, लाछा गुजरी की गाय मेर के मीणाओं से छुड़ाने में अपने प्राणों की आहुति किसने दी थी? important question है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में प्रश्न बन चुका है कि लाछा गुजरी की गाय मेर के मीणाओं से छुड़ाने में अपने प्राणों की आहुति दी थी तेजाजी ने। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है।
क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, प्रसिद्ध लोक देवता पाबूजी का जो जन्म है वो कब हुआ था? प्रसिद्ध लोक देवता पाबूजी का जन्म हुआ था बारह सौ उनचालीस में, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, पाबूजी के पिता का नाम क्या था? पाबूजी के पिता का नाम था धांधल जी, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan में ऊंट के बीमार होने पे किस देवता की पूजा की जाती है? important question, आप लोग जल्दी से आंसर बताइएगा और वीडियो के अंत में आप सभी से एक important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आपको Rajasthan GK के ऐसे important question के वीडियो डेली मिलते रहेंगे। तो ऊंट के बीमार होने पे Rajasthan के अंदर पाबूजी की पूजा की जाती है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, Rajasthan का कौन सा समाज वीर बीगाजी को कुल देवता मानता है? Rajasthan का कौन सा समाज वीर बीगाजी को कुल देवता मानता है? तो जाखड़, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, किस लोक देवता का बचपन गायों के बीच में गुजरा है? Rajasthan के किस लोक देवता का जो बचपन है वो गायों के बीच में गुजरा है? तो पनराजी का, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, छोटा रामदेवरा किस राज्य के अंदर है? भारत के अंदर छोटा रामदेवरा काफ़ी फेमस है और किस राज्य के अंदर है? जो कि गुजरात में है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। यहाँ पे Rajasthan या अन्य नहीं होगा, यहाँ पे गुजरात इसका सही उत्तर है, जहाँ पे छोटा रामदेवरा बहुत फेमस है। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, प्रसिद्ध लोक देवता गोगा जी का जन्म कब हुआ था? प्रसिद्ध लोक देवता गोगा जी का जन्म हुआ था एक हज़ार तीन में, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, गोगा जी की माता का क्या नाम था? गोगा जी की माता का नाम था बाछल, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। आज के वीडियो में कुछ इजी क्वेश्चन है, लेकिन ये सारे important question है और एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं। सर्पदंश की उपचार हेतु किस लोक देवता का स्मरण किया जाता है? देखिए, सर्प के काटने या फिर सर्पदंश के उपचार हेतु किस लोक देवता का स्मरण किया जाता है? तो गोगा जी का। देखिए, सर्प के काटने पे गोगा जी की पूजा की जाती है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, गायों के मुक्तिदाता तथा नागों के देवता के रूप में किनकी पूजा की जाती है? गायों के मुक्तिदाता और नागों के देवता के रूप में पूजा की जाती है तेजाजी की, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, तेजाजी की घोड़ी का क्या नाम था? तेजाजी की घोड़ी का नाम था लीलन, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, वीर तेजाजी का मूल स्थान कौन सा? वीर तेजाजी का मूल स्थान सा सेंद्रिया, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। और ये सेंद्रिया कहाँ पे आता है, देखते कितने बच्चे सही दे पाते हैं उत्तर।
क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, नागौर जिले के किस गांव में तेजाजी की स्मृति का मेला भरता है? नागौर के अंदर तेजाजी के एक फेमस मेला भरता है, या फिर जो है तेजाजी का पशु मेला भी कहा जाता है, जो कि पर्वतसर नागौर के अंदर है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। यह प्रश्न एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, काला और बाला और कृषि कार्यों का उपकारक देवता किसे माना जाता है? काला और बाला का देवता के रूप में या फिर कृषि कार्यों के उपकारक देवता के रूप में दोनों प्रश्न बन सकते हैं और इनका सही उत्तर रहेगा तेजाजी, ऑप्शन डी इसका उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, पाबूजी की घोड़ी का नाम क्या था? पाबूजी की घोड़ी का नाम था केसर कालमी। केसर कालमी इसका सही उत्तर है। पाबूजी की घोड़ी का नाम था केसर कालमी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, पाबूजी को किसका अवतार माना जाता है? एग्जाम में प्रश्न बन चुका है। पाबूजी को किस भगवान का अवतार माना जाता है? तो लक्ष्मण जी का, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस की बात करें, भाला लिए अश्वारोही किस लोक देवता का प्रतीक चिन्ह है? भाला लिए अश्वारोही किस लोक देवता का प्रतीक चिन्ह है? तो ये पाबूजी का है, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, योगाभ्यास और जड़ी बूटी का ज्ञान किस लोक देवता को था? योगाभ्यास और जड़ी बूटी का जो ज्ञान है वो था कल्ला जी का, ऑप्शन डी हमारा उत्तर बनेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की बात करें, प्रकृति प्रेमी तथा पेड़ पौधों की रक्षा करने वाले लोक देवता कौन थे? प्रकृति प्रेमी और लोक पेड़ पौधों की रक्षा करने वाले लोक देवता थे तल्लीनाथ जी, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस की बात करें, Rajasthan के किस लोक देवता की ख्याति कबीर की तरह हुई थी? Rajasthan के किस लोक देवता की जो ख्याति है वो कबीर की तरह हुई थी? बाबा रामदेव जी की, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीस की बात करें, गोवंश की रक्षा के लिए हिंदू समाज के किस लोक देवता का नाम अमर है? गोवंश की रक्षा के लिए हिंदू समाज के किस लोक देवता का नाम अमर है? तो यहाँ पे सही उत्तर रहेगा पनराज, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। अभी हम बात कर रहे हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। बहुत important question है कि Rajasthan में किस जाति के लोग करनी माता में सफ़ेद चूहों को अपना पूर्वज मानते हैं? Rajasthan के किस जाति के लोग करनी माता के जो मंदिर में सफ़ेद चूहे हैं उनको अपना पूर्वज मानते हैं? मीणा, भाट, चारण और भील। इसका सही उत्तर आप लोग बताना। अगर आपको उत्तर नहीं पता तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। और ये भी बताइएगा कि तीस में से आपके कितने से भी ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आपको डेली Rajasthan GK के ऐसे important question के वीडियो मिलते रहेंगे। Thank you, bye bye, best of luck.